नमस्कार साथियों, UpscMaster में आप सभी का स्वागत है। सांप्रदायिकता के मुद्दे पर किसी भी प्रकार की कोई सहमति नहीं बन पाई थी। यही वजह है कि द्वितीय गोलमेज सम्मेलन असफल हुआ था। वहीं दूसरी तरफ ब्रिटिश सरकार भारत में अपने साम्राज्य की जड़ें एक के बाद एक करके मजबूत करती जा रही थी। इसी को ध्यान में रखते हुए ब्रिटिश प्रधानमंत्री रैमजे मैकडोनाल्ड ने 16 अगस्त 1932 को एक घोषणा की। उसी घोषणा को हम सांप्रदायिक घोषणा, कम्युनल अवार्ड या सांप्रदायिक पंचाट के नाम से जानते हैं। इस घोषणा के तहत ब्रिटिश सरकार ने मुसलमानों, सिखों और ईसाइयों के अलावा दलितों को भी सांप्रदायिकता के आधार पर पृथक निर्वाचन क्षेत्र प्रदान कर दिया। कारण था, मुसलमानों को तो वो अलग ही मानती थी, सिखों को भी अलग मानने लगी थी, ईसाई और यूरोपियंस को भी अलग मानते हुए वो ये चाहती थी कि हिंदू वर्ग में और फूट पड़े और दलितों को पृथक निर्वाचन प्रदान कर दिया जाए। इस अधिनिर्णय से संबंधित प्रमुख प्रावधान इस प्रकार हैं। मुसलमानों, सिखों और यूरोपियंस के साथ साथ दलितों को भी पृथक सांप्रदायिक मताधिकार प्रदान किया जाता है। यहाँ पृथक सांप्रदायिक मताधिकार से तात्पर्य है कि जो उम्मीदवार होगा वो भी उसी वर्ग का होगा और मतदाता जो है वो भी उसी वर्ग का होगा। फॉर एग्जांपल, ये कोई क्षेत्र है और ये वाला जो एरिया है ये दलितों को पृथक निर्वाचन क्षेत्र देने के लिए मुहैया कराया गया है, तो यहाँ उम्मीदवार भी दलित ही होगा और यहाँ मतदाता वो भी दलित ही होगा। रिजर्वेशन में थोड़ा इसके अपोजिट होता है। अगर रिजर्वेशन किसी कैटेगरी को मिलता है तो वहाँ उम्मीदवार उसी कैटेगरी का होगा, पर मतदाता जो है वो सब होता है, जबकि पृथक निर्वाचन क्षेत्र इसका बिल्कुल विपरीत होता है। जहाँ रिजर्वेशन से भी सांप्रदायिकता जन्म लेती है तो वहीं पृथक निर्वाचन क्षेत्र से चहुमुखी सांप्रदायिकता का विकास होता है। इसके अलावा महिलाओं को भी पृथक निर्वाचन क्षेत्र प्रदान किया गया और प्रांतीय विधानमंडल में सांप्रदायिकता के आधार पर स्थानों के आरक्षण का प्रावधान किया गया। ये कहा गया कि भाई बम्बई में सामान्य निर्वाचन क्षेत्र से सात स्थान जो है मराठों के लिए रिजर्व रहेंगे और दलितों के लिए यह व्यवस्था आगामी 20 वर्ष तक लागू रहेगी। अर्थात 1932 में था ये प्रोविजन आया कि भाई उन्नीस सौ बावन तक ये व्यवस्थाएं यहाँ लागू रहेंगी। उम्मीद है आपको sampradayik ghoshna समझ में आई होगी। मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में, जिसमें हम चर्चा करेंगे पूना समझौता पर। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, महाशक्ति भारत।